स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Golden Shiksha पर और मैं राहुल सर आज आप लोगों से बात करने वाला हूं एक खास सागर के बारे में, जिस सागर में आज तक कोई व्यक्ति ना डूबा है ना ही कोई व्यक्ति उसमें डूब सकता है। आज बात करने वाले हैं हम लोग उस सागर की जिस सागर में कोई जीव जन्म तक नहीं ले सकता। बात करने वाले हैं उस सागर के बारे में जिस सागर में कोई जलीय पौधा तक जीवित नहीं बच सका। जी हाँ, हम लोग जानने वाले हैं मृत सागर के बारे में, जिसे आप डेड सी के नाम से भी जानते हैं या फिर मृतकों का सागर के नाम से भी जानते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं मृत सागर की अवस्थिति कहाँ है। देख सकते हैं आप, मृत सागर जॉर्डन और इजराइल इन दो देशों के बीच, जॉर्डन और इजराइल इन दो देशों के बीच पाए जाने वाला एक सागर है जो झील के आकार में है। बहुत बड़ा आकार नहीं है, लेकिन हाँ इसकी गहराई बहुत ज़्यादा है। गहराई बहुत ज़्यादा होने के बावजूद भी आज तक कोई व्यक्ति इसमें डूब नहीं सका। तो जानते हैं आखिर ऐसा क्यों होता है कि कोई व्यक्ति इस सागर में डूब नहीं सका। देखिए बात समझिएगा, ये एक ऐसा सागर है जिसमें लगभग 34% नमक पाया जाता है, यानी 30% से ज़्यादा साल्ट की मात्रा यहाँ के पानी में मिली होती है। यानी यहाँ का जो जल है बहुत ज़्यादा खारा होता है, जिसकी वजह से पानी का घनत्व बहुत ज़्यादा हो जाता है। और पानी का घनत्व अगर बहुत ज़्यादा हो तो उसमें कोई व्यक्ति या वस्तु आसानी से डूब नहीं सकता, वो बस उसके सतह पर ऊपर ऊपर तैरने लगता है, क्योंकि घनत्व ज़्यादा होने की वजह से नीचे से एक प्रेशर जैसा आपको फील होगा। अगर आप इस सागर में कभी तैरने जाओ तो इसमें तैरने का आनंद बहुत अलग है, क्योंकि इसमें डूबने का तो डर है नहीं। आप जैसे ही इस समुद्र में गोता लगाएंगे आपको ऐसा लगेगा जैसे कि कोई एक सुपर शक्ति है, कोई सुपर पावर है जो आपको नीचे से क्या कर रही है, एक प्रेशर लगा रही है ऊपर के तरफ। मतलब यहाँ का पानी बहुत ज्यादा खारा है भाई। खारा होने की वजह से मतलब समझिए ये बहुत ज्यादा घनत्व वाला पानी है, और इतना ज्यादा घनत्व होने के कारण ही ये आपको नीचे जाने नहीं देता, यानी आपको डूबने से बचा लेता है। अच्छा, अब ये जानते हैं कि आखिर इसका जल पानी इतना ज्यादा खारा या सॉल्टी क्यों है? क्योंकि इसके जल में क्लोरीन और ब्रोमाइड नामक दो तत्व बहुत ज्यादा मात्रा में मिले हुए हैं, जिसके कारण से यहाँ का पानी बहुत ज्यादा नमकीन होता है, बहुत ज्यादा खारा होता है। और इसका एक अपना लाभ भी है। लाभ क्या, तो समझें। देखिए, क्लोरीन और ब्रोमाइड एक ऐसा तत्व है जो आप सुनते होंगे विरंजक चूर्ण में, चूर्ण में भी यूज किया जाता है। विरंजक चूर्ण क्या होता है, तो आप सुने होंगे कि बहुत सारे लोग पार्लर जाया करते हैं और वहां जाके करवाते हैं भाई ब्लीच, यानी अपने चेहरे पर कुछ पाउडर वाउडर लगवाते हैं, यानी कि उसे ही कहा जाता है ब्लीचिंग करना, ब्लीच करना। तो वही ब्लीचिंग पाउडर या फिर वही समझे कि वही ब्लीच आपके इस पानी में मिला हुआ है, जिस वजह से यहाँ का कीचड़ भी आपके पाउडर से ज्यादा फायदेमंद होगा आपके स्किन के लिए, आपके चेहरे के लिए। बहुत ज्यादा लोग यहाँ घूमने जाते हैं, चूंकि इसका नाम मृत सागर है, लेकिन कभी भी ये मत समझना है कि ये बहुत बेकार जगह है। बहुत ज्यादा लोग यहाँ पर्यटन के लिए जाया करते हैं और जो भी लोग यहाँ जाते हैं निश्चित रूप से इससे कीचड़ लेकर अपने स्किन के ऊपर लगाते हैं। आपको दिखाता हूं मैं कि किस तरह से यहाँ से कीचड़ उछाल उछाल कर अपने चेहरे पर लगाया जाता है। बहुत सारे लोग आप देख सकते हैं यहाँ पे पर्यटन के लिए जाते हैं और पर्यटन से भी ज्यादा यहाँ तैरने का आनंद लेने के लिए जाते हैं, क्योंकि यहाँ डूबने का कोई खतरा नहीं है भाई। डूबने का खतरा क्यों नहीं है? पानी नमकीन है, खारा है, जिसकी वजह से घनत्व बहुत ज्यादा है और घनत्व बहुत ज्यादा होने की वजह से इस व्यक्ति को कभी भी ये पानी अपने नीचे जाने देता ही नहीं है, इसलिए व्यक्ति कभी डूब नहीं सकेगा। और यहाँ क्लोरीन और ब्रोमाइड मौजूद होने की वजह से बहुत ज्यादा स्वास्थ्यप्रद इसका कीचड़ हो जाता है। वो अगर आप अपने स्किन के ऊपर लगाएं तो आपका स्किन भी बहुत ज्यादा चिकना चिकना हो जाएगा। पानी इतना ज्यादा लवणीय है कि इसमें आज तक कोई पौधा तक जन्म नहीं ले सका। आप देख सकते हैं, यहाँ वीडियो में आपको कुछ दिखाने का मैं कोशिश करूंगा कि जो भी मान लीजिए एक पौधा इसमें जन्म लिया, नमक का मात्रा इतना ज्यादा है भाई इसके पानी में मिला हुआ। ये जो आप चट्टानों जैसा, बर्फ जैसा आपको दिख रहा है, ये चट्टान नहीं है, ये नमक है, जिसके वजह से इस पौधे को आप देख सकते हैं एकदम सुखा डाला है। यहाँ पे ये जिंदा नहीं बचेगा भाई, क्योंकि यहाँ नमकीन पानी है, बहुत ज्यादा नमक पाया जाता है। ये जो आप चट्टानों जैसा देख रहे हैं, ये चट्टान नहीं है, ये सारा क्या है, ये सारा नमक है। और इस नमक में किसकी मात्रा बहुत ज्यादा होती है? क्लोरीन की मात्रा बहुत ज्यादा होती है, जिसके वजह से यहाँ के पानी को ये बहुत ज्यादा खारा बना देता है और खारा होने की वजह से ही इसका घनत्व भी बहुत ज्यादा हो जाता है। और यही वजह है जिस कारण से बहुत सारे पर्यटक हर साल आप घूमने जाते हैं मृत सागर को। और एक चीज आप जान लें, वैज्ञानिकों के अनुसार इस मृत सागर की जो गहराई है या मृत सागर की जो लेंथ है वो हर साल धीरे-धीरे छोटी होती जा रही है। इसलिए सरकार इसके लिए प्रयत्नरत है कि कैसे करके क्लाइमेट चेंज से बताया जाए, बचाया जाए इसे, और भविष्य में भी मृत सागर को जीवित रखा जाए। धन्यवाद।